युगों युगों से highways हमारी सोशो इकोनॉमिक तरक्की का सबसे अहम बिंदु है। JK News Today के खास सेगमेंट में हम बात करेंगे एक ऐसे हाईवे के बारे में जो Jammu और श्रीनगर को जोड़ने का काम करता है, लेकिन उसकी कहानी में हिस्ट्री, हार्डशिप और डेवलपमेंट की भी कहानी है जो आज हम आप लोगों के साथ साझा करेंगे। मैं हूं हिमानी कंधारी और आज हम बात कर रहे हैं Jammu श्रीनगर हाईवे की, या फिर जिसे हम बीसी रोड या बनिहाल कार्ट रोड के नाम से भी जानते हैं। ये रोड पहली बार ब्रिटिश एरा में नाइनटीन्थ सेंचुरी के आसपास बनाई गई थी। 1887 में इसकी शुरुआत हुई थी और 1892 तक ब्रिटिश इंजीनियर जॉन हेनरी ने इसे कंप्लीट किया था। उस समय ये एक इंजीनियरिंग मार्वल थी, क्योंकि हिमालय के रगे ट्रेन में इसे बिल्ड करना काफ़ी चैलेंजिंग काम था। ये कुछ दृश्य हैं उस समय के बीसी रोड के, जिसमें आपको कार्ट्स चलते हुए दिखाई दे रही हैं। उस समय इस रोड का बहुत महत्व था और लोगों को अचंभित करने वाली ये सड़क पॉइंट ऑफ अट्रैक्शन भी मानी जाती थी। 1922 में डोगरा रूल के दौरान महाराजा प्रताप सिंह के अंडर इस रोड को पब्लिक के लिए ओपन किया गया। शुरुआत में ये रोड सिर्फ रॉयल फैमिली के कार्ट्स के लिए बनाई गई थी और आम लोगों को यहाँ आने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन 1922 में महाराजा प्रताप सिंह ने इसे सभी के लिए खोल दिया और तब से ये Jammu और Kashmir के बीच एक मेजर लाइफलाइन बन गई। और आगे ये रोड श्रीनगर से होते हुए लेह लद्दाख के रीजन्स को भी कनेक्ट करती है, जो कि एक कोल्ड डेजर्ट एरिया है, जहां पर डिफेंस सप्लाईज तो हवाई जहाज़ के ज़रिए पहुंच जाती है, लेकिन सिविल सप्लाईज ज़्यादातर बाय रोड ऑटम के सीज़न से जाना शुरू हो जाती है। आज के टाइम में अगर हम सोचें तो सही मायने में ये ही Banihal cart road Jammu Srinagar national highway के फोर लेन प्रोजेक्ट का बेस है। ये हाईवे जो एक ज़माने में सिर्फ राजा महाराजा के लिए था, अब ये फोर लेन हाईवे Jammu और श्रीनगर के लोगों के लिए एक ज़रिया है इजी ट्रेवल और बिजनेस करने का, जिससे कई चीज़ों में बढ़ावा देखा गया है। जैसे अगर हम बात करें Kashmir का handloom, tulip cultivation and export import के काफ़ी बिजनेसेस इससे बेनिफिट हुए। Jammu श्रीनगर नेशनल हाईवे की वजह से Kashmir और देश के दूसरे हिस्सों के बीच एक मजबूत कनेक्टिविटी बनी है, जिससे यहाँ के लोगों के लिए एसेंशियल गुड, मेडिकल सप्लाईज और ट्रेड की सुविधा और भी आसान हो गई है। इस हाईवे के चलते यहाँ का टूरिज्म सेक्टर भी काफ़ी ग्रो किया है, जो लोकल इकोनॉमी और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन में भी बड़ा योगदान दे रहा है।
साथ ही ये रोड हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस के लिए भी एक क्रूशियल रूट है, जो नेशनल सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से बहुत इम्पॉर्टेंट है। ये हाईवे हमारी आर्म्ड फोर्सेस और एसेंशियल सप्लाईज को kashmir तक और फिर आगे लेह लद्दाख तक पहुंचाने में एक क्रूशियल रूट मानी जाती है। बॉर्डर एरियाज और रिमोट रीजन तक जल्दी और रिलायबल एक्सेस देने की वजह से ये हाईवे स्ट्रैटेजिक ऑपरेशंस में एक मेजर रोल प्ले करता है। ये रोड अब भी वहीं से गुजर रहा है जहां से कभी महाराजा के रॉयल कार्ट्स गुजरा करते थे। 2011 में हाईवे को फोर लेन करने का प्रोजेक्ट शुरू हुआ, जो पहले पाँच साल में कंप्लीट होने की उम्मीद थी, लेकिन अब ये डेडलाइन 2025 तक बढ़ा दी गई है। उधमपुर रामबन और रामबन बनिहाल के सेक्शन में 100% कॉस्ट ओवररन रिकॉर्ड किया गया है। हालांकि कुछ प्रोग्रेस भी हुई है। चनैनी नाशरी और बनिहाल काजीकुंड टनल के कंप्लीट होने से Jammu और श्रीनगर के बीच का जो डिस्टेंस है 40 किलोमीटर तक रिड्यूस हो गया है और कुछ एक्सटेंट तक रोड क्लोजर्स भी कम हुए हैं। लेकिन हाईवे पर कई डेंजर स्पॉट्स अब भी कम्यूटर्स के लिए एक रिस्क बने हुए हैं। एक सेंचुरी पहले महाराजा प्रताप सिंह ने जो बनिहाल कार्ट रोड खोला था, उसका पर्पस था लोगों को ट्रैवल और ट्रेड करने में आसानी देना। आज उसी रोड को और बढ़ावा दिया जा रहा है मॉडर्न टेक्नोलॉजी के साथ, हाईटेक मशीनरीज के साथ। इस हाईवे पर टनल्स, माउंटेन्स को कट किया जा रहा है और एक वर्ल्ड क्लास और स्मूथ हाईवे बनाया जा रहा है, जिससे आने वाले समय में टूरिज्म भी बढ़ेगा। तो ये थी Jammu श्रीनगर हाईवे की कहानी। एक रोड जो सिर्फ रास्ता नहीं बल्कि एक लाइफलाइन है, जो हर दिन Jammu और kashmir के लोगों को उनकी ज़रूरतों तक पहुंचाती है। इसी तरह की और स्पेशल रिपोर्ट्स देखने के लिए देखते रहिए JK news today. Video journalist काकाराम के साथ मैं हिमानी कंधारी।